जैन पाठशाला पाठशाला सरला के साथ में आज हम बात करेंगे अहिंसा की, अहिंसक भावों की महिमा, उसके प्रभाव की, जिससे कि एक शेर भी, जो क्रूर और मांसाहारी प्राणी, वो भी शाकाहार की ओर प्रवृत्त हो गया, जलेबी खाने लगा। जी हाँ बात जयपुर की है, जहाँ के दीवान थे अमरचंद जी, जो कि एक नेक, धर्मात्मा, अहिंसक जैन श्रावक थे। और इसके साथ ही वो राज्य कुशल कार्यकुशल और नेक राज्यभक्त दीवान भी थे, जिसको कि सारा राज्य जानता था, महाराज उनसे प्रभावित थे, सभी उनका सम्मान करते थे। लेकिन यह बात कुछ लोगों को पसंद नहीं आती थी, वे उनसे ईर्ष्या करने लगे और मौका देखते रहते थे कि कब महाराज के कान भरें और उनको दीवान जी के खिलाफ भड़का दें। जी हाँ विघ्न संतोषी लोग तो हर जगह होते हैं, जिनको किसी की उन्नति पसंद नहीं आती। ऐसे लोगों को एक दिन मौका मिल ही गया। महाराज को कहीं बाहर जाना था। ऐसे में उन्होंने महाराज से कहा कि महाराज, आप बाहर जा रहे हैं, आपके प्रिय शेरों की ज़िम्मेदारी आप दीवान जी को सौंप दीजिए। महाराज ने कहा, अरे, ये दीवान जी का काम थोड़ा ही है, कोई ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने कहा, नहीं नहीं महाराज, करके तो देखिए, इससे दीवान जी की राज्य निष्ठा की भी परीक्षा हो जाएगी और वो जो इतने अहिंसक कहलाते हैं, उसकी भी परख हो जाएगी। तो महाराज ने भी कौतूहलवश कहा, चलो ठीक है, देख लेते हैं। तब महाराज ने दीवान जी को बुलवाया, कहा कि दीवान जी, हम दो दिनों के लिए बाहर जा रहे हैं, हमारे प्रिय शेर हम आपकी सुरक्षा में छोड़ जा रहे हैं, आपको उनका ख्याल रखना है, ध्यान रखिएगा हमारे शेर भूखे ना रहें। दीवान जी ने कहा, ठीक है महाराज, ऐसा ही होगा जैसी आपकी आज्ञा। महाराज चले गए। अब दीवान जी की समस्या शुरू हुई कि वो शेर को भोजन क्या कराएँ। शेर का भोजन होता है मांसाहार, और वो ठहरे अहिंसक, सच्चे जैनी, पक्के जैनी। अब वो क्या करें, उनको कैसे मांस खिलाएँ? और मांस तो किसी पशु का वध किए बिना मिल नहीं सकता। अब दीवान जी ने कुछ सोचा, निर्णय किया और अपने सेवकों के साथ शेर के पिंजरे में जलेबी के थाल और दूध भिजवा दिया। सब लोग देखने लगे कि देखो ये दीवान जी कर क्या रहे हैं। वो भी कुतूहलवश ये सब देखने के लिए इकट्ठे हो गए। दीवान जी ने शेर के पिंजरे में जब भिजवाया, शेर ने उन सामानों को देखा, लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, चुपचाप बैठा रहा। उसे भूख लग रही थी, लेकिन उसने कुछ खाया नहीं। कुछ देर हुई, तब दीवान जी ने कुछ सोचा, निर्णय किया और अपने सेवकों से कहा, पिंजरे का दरवाज़ा खोलिए। उन्होंने दरवाज़ा खोला। दीवान जी अंदर गए, हाथ में जलेबी का थाल और शेर से कहते हैं, हे वनराज, मेरी ओर देखो। शेर उनकी ओर आँखें उठाई। सबको लगा कि अभी ये शेर झपटा और दीवान जी का काम तमाम। लेकिन नहीं, शेर ने उनकी ओर देखा, उनकी आँखों में झांका। दोनों वीरों ने एक दूसरे की आँखों में झांका झांका। दीवान जी की आँखों की करुणा उस शेर ने पढ़ ली। और तब दीवान जी बोले, हे वनराज, अगर आपको भूख मिटानी है, अपनी क्षुधा तृप्त करनी है तो आप ये जलेबी खा लीजिए और ये दूध पी लीजिए। और अगर आपको मांस ही खाना है तो मैं प्रस्तुत हूँ, आप मुझे खा लीजिए। लेकिन मैं किसी जीव का वध इसलिए नहीं कर सकता कि वो किसी का भोजन बने। नहीं, मैं किस जियो और जीने दो, भगवान महावीर का सिद्धांत है। अगर हम किसी को जीवन नहीं दे सकते तो हम ले भी नहीं सकते हैं, उसका हमें कोई अधिकार नहीं। हे वनराज, अब आपकी मर्जी, आप जो जी चाहे करो। राजा क्या है, मैं आपको भूखा तो नहीं रख सकता, इसलिए आप या तो जलेबी खा लो या मुझको खा लो। शेर ने चुपचाप कुछ देर उनकी ओर देखा और झुककर जलेबी खाने लगा। दीवान जी खड़े खड़े बड़े स्नेह से उसे निहारते रहे। जब शेर तृप्त हुआ तब जीवान दीवान जी पिंजरे से बाहर निकल आए। लोग उनकी जय जयकार करने लगे। और जब दूसरे दिन महाराज आए और उन्होंने यह घटना सुनी तो वे आश्चर्यचकित रह गए और दीवान जी की महिमा और बढ़ गई। वो उनसे और अधिक प्रभावित हुए और उनका सम्मान और ज़्यादा बढ़ गया। ये होती है अहिंसा की महिमा। बस दृढ़ता मन में होनी चाहिए। ये बात हमें बताती है कि जो जहाँ मन में सच्ची अहिंसा, सच्ची श्रद्धा होती है, वहाँ चमत्कार भी हो जाते हैं।